आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। साथियों, आज उलटकंबल के बारे में बताएंगे। उलटकंबल के औषधीय गुणों की चर्चा करेंगे। Abroma_augusta मेलवेसी का ये प्लांट है, मालवेसी फैमिली का ये प्लांट है। इसके बीज आप देख रहे होंगे, बीज नीचे की तरफ लटके हुए हैं और इसको devils-cotton भी कहते हैं। साथियों, asthma के लिए और bronchitis के लिए आप इसके पत्र और इसकी छाल का डिकॉक्शन बनाकर सेवन कर सकते हैं। पाँच ग्राम छाल ले लीजिए या फिर आप तीन से चार इसके पत्र लेकर और थोड़ी सी मात्रा इसकी छाल की डाल लीजिए और काढ़ा बनाकर सेवन कीजिए। कफ को पतला करके निकाल देता है और हमारे जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसको मजबूती देने का कार्य करता है। साथ ही इसकी बार्क को, इसकी छाल को जब आप रिमूव करते हैं तो स्लाइमी मटेरियल भी निकलता है और वो स्लाइमी मटेरियल जनरल body को Tonic देने वाला होता है, जनरल Tonic होता है। और जनरल Tonic शरीर के मिनरल्स की कमी को पूरा करके हमें एंजाइटी और तनाव से दूर करता है। इस प्लांट की स्टेम की छाल और इसी प्लांट की जो रूट्स हैं उसका उपयोग हम एमिनागॉग के रूप में करते हैं, जो कि हॉर्मोन्स को रेगुलेट करने का कार्य करती है। मित्रों, डिसमेनोरिया की समस्या हो या एमिनोरिया की समस्या हो या गोनोरिया की समस्या हो, तीनों को आसानी से दूर करता है। पीरियड्स का इर्रेगुलर आना, पेट में क्रैम्प्स का होना और इनफर्टिलिटी की समस्या का होना, इन सबको ये दूर करता है। आपको मात्र इसका काढ़ा बनाकर सेवन करना है। स्वाद अनुसार आप उसमें अदरक का रस और शहद मिलाकर भी सेवन कर सकते हैं। साथियों, इस प्लांट का उपयोग फ्री रेडिकल स्केवेंजिंग एक्टिविटी के लिए भी किया जाता है। शरीर से टॉक्सिन्स को रिमूव करने का ये कार्य करता है और शरीर से जब टॉक्सिन्स निकल जाते हैं तो न्यूरो डिजनरेटिव डिसऑर्डर्स सहजता से कंट्रोल किए जाते हैं। मित्रों, कई बार body की वीकनेस के कारण या हार्मोन के इम्बैलेंस के कारण albuminuria की समस्या होती है। इसका मतलब होता है पेशाब के अंदर प्रोटीन्स का आना, पेशाब के अंदर वाइटिश मटेरियल का आना, जिससे शरीर के अंदर बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाती है, ग्रोथ नहीं हो पाती है, कैल्शियम का लेवल भी डाउन हो जाता है। ऐसी समस्याओं को दूर करने के लिए आप इसके ताज़ा पत्र का सुरस बनाकर सेवन कीजिए। पाँच से दस एम एल इन पत्रों का सुरस निकालकर शहद मिलाकर सेवन कीजिए। Albuminuria की समस्या आसानी से दूर हो जाती है। मित्रों, albuminuria की समस्या अगर रेमिडिएट ना हो तो सर के अंदर हेडेक की समस्या रहती है, सर दर्द करता है और सर दर्द करने के साथ भूख भी नहीं लगती है और धीरे धीरे लीवर प्रॉब्लम्स भी स्टार्ट हो जाती हैं। उन सब के रेमिडिएशन के लिए आप उसको उपयोग में लाइए। मित्रों, कई बार गर्भ धारण करने की क्षमता माताओं और बहनों में नहीं होती है। इसके कई कारण हो सकते हैं, हार्मोनल इम्बैलेंस भी हो सकता है या फिर गर्भ शोधन की आवश्यकता होती है। तो गर्भ शोधन के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसकी छाल का डिकॉक्शन दिन में दो बार पाँच पाँच ग्राम छाल लेकर मेंसेस से, पीरियड से दो दिन पहले स्टार्ट करना है और पीरियड्स के समय भी लेना है चार दिन। आप देखेंगे कि छः से सात दिन अगर आप ऐसा करते हैं और दो से तीन महीने तक अगर ऐसा कर लेते हैं तो धीरे धीरे गर्भ शोधन होता है और गर्भ शोधन के बाद conceiving की क्षमता डेवलप हो जाती है, garbhadharan की क्षमता डेवलप हो जाती है। इस प्रकार से ये अपना उत्तम कार्य करता है। महिलाओं की मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर से संबंधित हर प्रकार की बीमारी को ये दूर करता है। न केवल दूर करता है बल्कि हॉर्मोन्स के रेगुलेशन करने के बाद परमानेंट हील भी करता है। वंडरफुल इम्यूनागॉग ये प्लांट है, जनरल body Tonic है। डायबिटीज़ के पेशेंट्स में कई बार प्यास लगने की समस्या होती है और बार बार पेशाब जाने की भी समस्या होती है, गला सूख जाता है, पैरों की पिंडलियों में दर्द होता है, तनाव बना हुआ रहता है और कई बार ऐसा विटामिन्स के इम्बैलेंस के कारण भी हो जाता है, चाहे डायबिटीज़ ना भी हो। ऐसे केसेस में हम लोग घबरा जाते हैं और लगता है कि हमें डायबिटीज़ कहीं हो ना गया हो। तो दोनों ही प्रकार के पेशेंट्स के लिए, चाहे डायबिटिक पेशेंट्स हों तो उनके ब्लड ग्लूकोज को कंट्रोल करता है, डायबिटीज़ को हील करता है, और ऐसे व्यक्ति जिनमें डायबिटीज़ नहीं है लेकिन फिर भी इस तरह के अगर उनको लक्षण आ रहे हैं, सिम्टम आ रहे हैं, तो उनको ये दूर करता है। बार बार लगने वाली प्यास को, पैरों की पिंडलियों की दर्द को, सूजन को ठीक करता है। बहुत अच्छा ये प्लांट है। जनरल body Tonic के रूप में आप इसको इस्तेमाल कीजिए। ध्यान ये रखना है, Pregnancy के समय हमें इसका उपयोग नहीं करना है क्योंकि इसका हार्मोनल लेवल पे रेगुलेशन होता है और ये अबॉर्टिफेशिएंट भी हो सकता है। इस बात की सेफ्टी के साथ आप इसको उपयोग कीजिए। कटिंग के माध्यम से आप इसका propagation कर सकते हैं। सीड के माध्यम से अगर आप इसको कमर्शियली लगाते हैं तो ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगती है, लेकिन क्रॉप को हार्वेस्ट करने में समय लग जाता है। मित्रों, इस प्रकार से सेफली आप इसको औषधीय गुणों के लिए उपयोग में ला सकते हैं। जानकारी को ज़रूर शेयर कीजिए, बेल आइकन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी का धन्यवाद। कल फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ। प्रणाम, नमस्कार।